दोस्तों स्वागत है सभी का Exams with MS YouTube channel पर। गर्मियों की छुट्टियों में हम पढ़ रहे हैं गणित के बेसिक नियम की सीरीज। तो आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं chinho ka guna, कैलकुलेशन ऑफ प्लस माइनस समझेंगे कि चिन्ह कैसे बदलते हैं जब हम गुणा करते हैं प्लस और माइनस का। अगर कोई दो संख्याएं हैं और एक प्लस की है या दूसरी माइनस की है, या फिर दोनों प्लस की हैं या फिर दोनों माइनस की हैं, और उनका हम जब गुणा करते हैं तो उनके चिन्ह जो हैं वो किस प्रकार बदलेंगे आज की इस वीडियो में समझ लेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और दोस्तों चैनल पर नए हो तो चैनल को तुरंत से सब्सक्राइब कर लो, यहाँ पर आपको सभी वीडियोज मिलते रहेंगे। तो चिन्ह कैसे बदलते हैं, chinho ka guna कैसे करेंगे, तो सबसे पहला पॉइंट हम लेते हैं प्लस इंटू प्लस, यानी कि प्लस और प्लस की अगर कोई दो संख्याएं हैं बच्चों तो फिर किस तरह से साइन उसका बदलेगा, किस तरह से चिन्ह बदलेगा। मान लेते हैं कोई संख्या पांच है और मान लेते हैं कोई संख्या आठ है, दो संख्याएं हैं और इनका हम गुणा करते हैं तो ये संख्या का चिन्ह क्या, क्या होगा। तो हम जानते हैं कि प्लस में फाइव है और एट भी जो लिया है वो भी प्लस में, यानी कि दोनों संख्याएं धनात्मक हैं, दोनों संख्याएं प्लस में हैं, यहाँ पर कोई माइनस वाली संख्या नहीं है। तो सीधा सीधा हम इनका गुणा कर देंगे, पांच का गुणा आठ में किया जाएगा तो यहाँ पर चालीस आ जाएगा, जो कि एक प्लस की ही संख्या रहेगी। अब प्लस लगाओ चाहे ना लगाओ, तो यहाँ पर ये प्लस में चालीस आएगा। आप इस बात को एक और उदाहरण से समझ सकते हैं कि मान लेते हैं कोई संख्या है बारह और कोई संख्या है पांच, इन दोनों का गुणा हम जब करेंगे, दोनों ही संख्या प्लस में है, बारह भी प्लस का है और पांच भी प्लस का है, तो ये चालीस, बारह पंचे साठ, ठीक है, बारह पंचे कितना आएगा, बारह पंचे साठ, तो ये भी एक धनात्मक संख्या आएगी, यानी कि धन संख्या ही रिजल्ट में आपको देखने को मिलेगी बच्चों। इसी तरह से अगर कोई बीजगणित का प्लस माइनस वाली संख्या है तो ए इंटू ए अगर हम कर रहे हैं तो ए की पावर टू हो जाएगी और ये ए की पावर टू भी प्लस में ही रहेगा बच्चों, ए की पावर टू भी प्लस में रहेगा, ए की पावर टू भी यहाँ पर प्लस में ही आएगा, यहाँ पर कोई भी चिन्ह का बदलाव आपको देखने को नहीं मिलेगा। मान लेते हैं कि x इंटू वाई, हमने यहाँ पर दो चर संख्याओं का गुणा किया, x इंटू वाई का गुणा किया, तो यहाँ पर x इंटू वाई का जब हम गुणा करते हैं तो यहाँ पर क्या रिजल्ट आएगा, एक्स वाई आएगा, और यहाँ पर प्लस ही है ना, यहाँ पर ये प्लस ही है, यहाँ पर माइनस निशान, यहाँ पर माइनस चिन्ह नहीं आएगा। इस बात को आप ध्यान से समझ ले। तो जब प्लस इंटू प्लस रहता है, प्लस और प्लस का जब गुणा होता है तो रिजल्ट हमेशा प्लस में ही आता है। ये गुणा के चिन्हों का जो गुणा चिन्हों का गुणा होता है उसका पहला नियम है कि प्लस और प्लस यानी कि दो धनात्मक संख्याओं का जब हम गुणा करते हैं तो रिजल्ट भी प्लस में ही आता है। प्लस हम शो भी कर सकते हैं और प्लस को शो नहीं भी कर सकते, चाहे तो प्लस दिखाएं चाहे तो प्लस ना दिखाएं। दूसरा एग्जाम्पल आप देखो कि प्लस इंटू माइनस जब किया जाता है, यहां पर थोड़ा सा खेल बदलेगा। मान लेते हैं कोई संख्या है पांच, ये पांच संख्या प्लस में है, मान लेते हैं कोई संख्या है तीन और तीन जो है वो माइनस में है, तो इसका गुणा हम तीन के साथ तो करेंगे, इसका गुणा तीन के साथ करेंगे तो यहां पर क्या आएगा, पंद्रह आएगा। लेकिन क्योंकि पांच का गुणा माइनस तीन के साथ हो रहा है तो यहां पर रिजल्ट जो होगा वो माइनस में आएगा। पांच तिया पंद्रह और यहां पर ये तीन का चिन्ह का गुणा जो माइनस है इसका भी गुणा होगा, इसलिए रिजल्ट जो होगा वो माइनस में आएगा। तो यहां पर माइनस पंद्रह माइनस फिफ्टीन इसका आंसर होगा। एक और एग्जाम्पल से इसको समझते हैं। मान लेते हैं कि बारह माइनस के बारह है, ठीक है, माइनस के बारह है इंटू माइनस के बारह है इंटू तीन है, इधर ले लिया माइनस का, कोई दिक्कत नहीं, तो यहां पर 36 आएगा, लेकिन ये 36 माइनस का आएगा। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर एक संख्या प्लस में है और एक संख्या माइनस में है तो रिजल्ट हमेशा आपको माइनस में देखने को मिलेगा। माइनस का निशान, माइनस का साइन हमेशा जीतता आपको मिलेगा, माइनस का निशान हमेशा आपको जीतता मिलेगा। तो यहाँ पर एक प्लस का था एक माइनस का था, तो गुणा तो डायरेक्ट होगा, लेकिन जो रिजल्ट आएगा वो माइनस में ही आएगा, जो रिजल्ट आएगा वो माइनस में आएगा। इसी तरह से 12 का गुणा माइनस बारह का गुणा तीन में किया तो यहाँ पर रिजल्ट तो आएगा 12 इंटू तीन करेंगे तो 36 ही आएगा, लेकिन रिजल्ट माइनस में आएगा क्योंकि इन दोनों का गुणा, अगर एक संख्या प्लस में है एक संख्या माइनस में है तो दोनों का गुणा करने पर माइनस वाली संख्या जीत जाती है, माइनस रिजल्ट में आपको देखने को मिलेगा। अब चर राशियों का भी गुणा करना सीख लेते हैं। माइनस और प्लस का गुणा जब करते हैं, मान लेते हैं एक संख्या माइनस ए है और एक संख्या प्लस ए है, तो यहाँ पर दोनों का गुणा होकर ए स्क्वायर तो आएगा, लेकिन यहाँ पर माइनस ए स्क्वायर आएगा, तो यहाँ पर रिजल्ट में आपको माइनस देखने को जरूर मिलेगा, यहाँ पर रिजल्ट में आपको माइनस देखने को जरूर मिलेगा। मान लेते हैं कि एक संख्या x है इंटू एक संख्या y है, लेकिन जो ये y है ये माइनस में है, तो यहाँ पर माइनस एक्स वाई रिजल्ट में आपको लिखना होगा। मान लेते हैं कोई संख्या p है, मान लेते हैं कोई संख्या p है और दूसरी संख्या क्या है, माइनस पी है, यानी कि p का गुणा माइनस पी में, एक धन चर संख्या है, एक धनात्मक वेरिएबल है, पॉजिटिव वेरिएबल है, एक निगेटिव वेरिएबल है, तो यहाँ पर जो रिजल्ट आएगा वो तो पी स्क्वायर आएगा क्योंकि गुणा में घातें जुड़ जाती हैं, लेकिन यहाँ पर ये माइनस का चिन्ह रिजल्ट में, माइनस का चिन्ह परिणाम में परिणाम में जरूर देखने को मिलेगा। तो माइनस पी स्क्वायर यहाँ पर होगा। तो ये दूसरा नियम हो गया कि जब हम धन और ऋण का गुणा करते हैं तो रिजल्ट में हमेशा ऋण देखने को मिलेगा, यानी कि पॉजिटिव और निगेटिव का जब मल्टीप्लाई करते हैं तो रिजल्ट में निगेटिव का चिन्ह आएगा ही आएगा, निगेटिव का साइन हमें रखना ही पड़ेगा। और जो संख्याएं होगा, जो संख्याएं होगी उनका हम गुणा करेंगे वो रिजल्ट में आएगा और उसके आगे माइनस का साइन रहेगा। इसी तरह से अगर एक माइनस में है एक प्लस में है, जैसा कि ऊपर भी मैंने इसको समझा दिया, ये तीसरा रूल आप समझ सकते हैं। मान लेते हैं कि यहाँ पर 50 माइनस में है इंटू 10 प्लस में है, तो यहाँ पर 500 तो आएगा, लेकिन यहाँ पर माइनस का 500 आएगा, यहाँ पर भी माइनस जीता है क्योंकि एक संख्या माइनस में है एक संख्या प्लस में है। जब हम इन दोनों का गुणा करते हैं तो रिजल्ट में माइनस आता है। तो 50 इंटू टेन जब करेंगे, 50 इंटू टेन करेंगे तो यहाँ पर 500 आएगा, लेकिन ये 500 निगेटिव में आएगा। ठीक है, इसी तरह से एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं। इसी तरह से एक एग्जाम्पल देखते लेते हैं, माइनस आठ इंटू तीन, तो यहाँ पर क्या आएगा, एट इंटू थ्री क्या होता है, ट्वेंटी फोर होता है, लेकिन यहाँ पर ट्वेंटी फोर कैसा रहेगा, माइनस का रहेगा, क्योंकि माइनस इंटू प्लस जब करते हैं तो भी रिजल्ट में माइनस आता है, और अगर प्लस इंटू माइनस करते हैं तो भी रिजल्ट में माइनस आता है। प्लस इंटू माइनस, ये प्लस क्या था ना, ये प्लस का था, ये माइनस का था, तो भी रिजल्ट में माइनस आएगा। और अगर माइनस का है एक एक संख्या और एक प्लस की है, यहाँ पर प्लस चाहो तो शो करो, चाहो तो ना शो करो, क्योंकि प्लस होता ही ऐसा है कि आप दिखा भी सकते हो चिन्ह और ना दिखाओ तो भी वो संख्या प्लस की ही मानी जाएगी। तो रिजल्ट में यहाँ पर आपको माइनस ही दिखाई देगा। अब यहाँ पर माइनस एट था, माइनस का एट था, इंटू प्लस का थ्री था, गुणा तो होगा लेकिन रिजल्ट में आपको साइन माइनस का ही देखने को मिलेगा। इसी तरह से देखो, अगर क्या करते हैं कि माइनस एक्स करते हैं इंटू एक्स करते हैं तो माइनस एक्स स्क्वायर ही आएगा। माइनस पी करते हैं इंटू वाई करते हैं तो पी वाई तो आएगा, लेकिन माइनस पी वाई आपको देखने को मिलेगा। तो इस तरह से हम इसका गुणा करते हैं। कोई संख्या z है इंटू माइनस जेड है इंटू जेड है, ठीक है, तो यहां पर क्या आएगा, जेड स्क्वायर तो आएगा, लेकिन माइनस जेड स्क्वायर आएगा, क्योंकि जो तीसरा चिन्हों के गुणों का नियम है, चिन्हों का जब हम गुणा करते हैं, माइनस की एक संख्या है और एक प्लस की संख्या है, तो रिजल्ट हमेशा माइनस में आएगा। ठीक है, अब चौथा नियम देखो, फोर्थ रूल है कि अगर दो संख्या माइनस की हैं तो रिजल्ट हमेशा प्लस में आएगा। Minus five into minus five अगर कहीं दिया है तो यहाँ पर क्या आएगा, ट्वेंटी फाइव आएगा, तो ट्वेंटी फाइव कैसा आएगा, ये प्लस में आएगा। ये रूल है इसका, जो फोर्थ रूल है, minus into minus is equal to plus. यहाँ पर गड़बड़ हुई है, ये देखिए minus into minus is equal to plus. इसी तरह से अगर देख लेते हैं टेन माइनस का टेन इंटू माइनस का थ्री। तो यहाँ पर टेन का गुणा जब थ्री में करेंगे, दस का गुणा तीन में करेंगे तो तीस तो आएगा, लेकिन ये तीस प्लस में आएगा, यहाँ पर ये संख्या प्लस में आएगी। तो माइनस और माइनस का जब गुणा होता है किन्हीं दो संख्याओं में तो प्लस हो जाता है। अब इसी को एक्स वाई जेड के पदों में हम देख लेते हैं कि अगर कोई संख्या मान लेते हैं माइनस एक्स है इंटू माइनस एक्स है, तो क्या होगा कि यहाँ पर माइनस माइनस का गुणा होकर ये प्लस में बदल जाएगा, तो यहाँ पर एक्स स्क्वायर हो जाएगा क्योंकि गुणा में घातें जुड़ जाती हैं। एक और यहाँ पर एग्जाम्पल देख लेते हैं छोटा सा कि माइनस का माइनस का सात है इंटू माइनस का पाँच है, तो जब हम इनका गुणा करेंगे तो 35 आएगा, लेकिन ये प्लस का 35 आएगा। अब यहाँ पे प्लस चाहो तो शो करो, प्लस चा, चाहो तो 35 ऐसे ही रख दो, ये भी तो प्लस का ही, ये भी तो प्लस की ही संख्या है। तो माइनस इंटू माइनस जब होता है तो वो प्लस में कन्वर्ट हो जाता है। तो ये चार रूल थे जो कि गुणे के चिन्हों के नियम थे, chinho ka guna कैसे होता है, कैसे संख्याएं बदलती हैं। तो यहाँ पर प्लस इंटू प्लस की अगर कोई संख्या होगी, प्लस और प्लस की दो संख्याओं का गुणा होगा तो रिजल्ट प्लस में ही आएगा, ठीक है, रिजल्ट प्लस में ही आएगा। अगर प्लस इंटू माइनस की दो संख्याओं का गुणा होगा तो रिजल्ट माइनस में आएगा, प्लस इंटू माइनस की संख्याओं का गुणा होगा तो रिजल्ट माइनस में आएगा। तीसरा नियम है कि माइनस इंटू प्लस, यानी कि एक संख्या माइनस की है एक संख्या प्लस की है तो रिजल्ट तभी भी माइनस में आएगा, ठीक है, एक माइनस की है एक प्लस की है तो भी माइनस में आएगा। और फोर्थ रूल है कि अगर दोनों संख्याएं निगेटिव हैं, दोनों संख्याएं माइनस में है, ऋणात्मक है, देखो minus five into minus five, तो दो संख्या, दो ऋणात्मक संख्याओं का अगर गुणा होगा तो रिजल्ट प्लस में आता है। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो समझ में आई होगी और आप अच्छे से समझ गए होंगे। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, बेसिक गणित को पूरा अच्छे से सीख लेंगे। तो इसकी प्लेलिस्ट आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगी, तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करना, ठीक है। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लो इसी तरह के इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, मिलते हैं अपने नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो में।